ओला दिखाता कुछ और है और बेचता कुछ और है। अगर आप ऐसा सोचते हो तो ये वीडियो आपको रॉन्ग प्रूफ कर देगा, क्योंकि ये जो फोटो निकल के आई है सामने ना, इससे कुछ लोग खुश तो हुए हैं बट बहुत सारे लोग डिसअपॉइंट हो गए। वो चाहते हैं कि ये गाड़ी मार्केट में लॉन्च ही ना हो और ना तो हम इसको लेने वाले। और दूसरी तरफ कुछ ऐसे कस्टमर हैं जो बोल रहे हैं कि मैं तो इसको लेकर आऊँगा एनी कंडीशन, उससे बस वेट नहीं हो रहा, वो रिजर्वेशन कराना भी चाहते हैं। बट रुक जाओ, आपको इसके फीचर, रेंज और जो इसकी डिलीवरी है वो कब से मिलनी स्टार्ट होगी और साथ में ये आपको लेनी चाहिए नहीं लेनी चाहिए, इसमें क्या नेगेटिव है क्या प्रोस है, सब कुछ आपको तो डिटेल में पाँच छः मिनट की वीडियो में पता चल जाएगा, जिससे आपका डाउट क्लियर हो जाए कि ओला की कितनी भी मॉडल आपके लिए बेस्ट कौन सी है और आपको कौन सी लेनी चाहिए या सच में स्किप करने लायक, और प्रोडक्ट और मटेरियल क्या क्या यूज़ किए गए। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते। तो प्राइसिंग की जो मैं बात करूँ ना, जो Gig है और Gig plus है, मुझे तो नहीं लगता कोई नॉर्मल कस्टमर इसको लेगा डेली टू डेली यूज़ के लिए। जिसकी शॉप है या जिसको कमर्शियल यूज़ करना है या जिसका फैक्ट्री है, वर्कर को देना है या डिलीवरी बॉय को हायर करना है और या तो कुछ भी सर्विसेज प्रोवाइड करनी है, उसके लिए Gig और Gig plus बनी है। और रिमूवेबल बैटरी सब में दो ही मिलने वाली है, एक तो कंपलसरी है, दूसरा पैक आप ले सकते हो। और ये जो दोनों गाड़ियाँ ना, Gig और Gig plus, मुझे नहीं लगता कि आपको इसको लेना चाहिए, क्योंकि यार आपके डेली टू डेली लाइफ में कोई यूज़ नहीं है। अगर आप एक सप्लायर और डीलर नहीं हो, उस वजह से आपको इन दोनों गाड़ियों का काम नहीं है, आप कैरियर में कुछ भी नहीं कर सकते। आपके अगर घर में छोटा बच्चा भी है, स्कूल ट्यूशन में जाता है, तो उसके लिए Gig plus एक तरीके से लुक इसका ठीक भी लग रहा है, बट Gig आपको उतना सूटेबल नहीं करेगा। और रही बात चार्जिंग की, तो आपको होम चार्जर का पोर्टेबल लेना पड़ेगा, जिसकी कॉस्ट कितनी आएगी वो इंक्लूड है नहीं इंक्लूड है, वो सब लॉन्च होने के बाद पता चलेगा। अब लॉन्च गाड़ी कब होगी, तो भाई लॉन्च तो ये होने ही वाली है बस जनवरी फरवरी में, और इसकी जो डिलीवरी से स्टार्ट है ना वो अप्रैल से चालू हो जाएगी। अब जो क्वालिटी ओला इसमें प्रोवाइड कर रहा है, आप जो वीडियो में देख पा रहे होगे, ये पूरा बेस होने वाला है S one X three kilo watt, S one X two kilo watt और एस वन एयर, क्योंकि इसमें जो टायर यूज़ किए गए हैं, B L D C motor use किया गया है, सब कुछ सेम है।
बस डिफरेंस।
इसके फ्रेमिंग में है, या तो ये जेन थ्री प्लेटफॉर्म बनेगा, और बैटरी तो यार पोर्टेबल है तो उसके बारे में तो बात करना ही अलग है। और उसमें रेंज आपको ज़्यादा प्रोवाइड होगा, 1.5 किलो वाट की बैटरी और दो बैटरी आपको लेनी पड़ेगी। बट कंपनी ने यहाँ पे साफ मेंशन किया कि 1.5 किलो वाट आवर की टू बैटरी कंबाइन करके शोकेस की गई और उसी की प्राइस बताई गई fifty nine thousand nine nine nine, और ये इंट्रोडक्टरी प्राइस है। तो जिस हिसाब से लग रहा है ना, ये दो बैटरी का कॉस्ट आपको सिक्सटी थाउजेंड पड़ेगा। कल आपको लग रहा होगा कि यार इसमें सिंगल बैटरी का प्राइस इतना पड़ने वाला है, डबल बैटरी में कुछ महंगा पड़ेगा, बट ये इंट्रोडक्टरी प्राइस है, ये बाद में बढ़ भी सकता है। बट आपको पता है कि ओला की प्राइस नहीं बढ़ती, क्योंकि ओला अपनी सेल्स पे ज़्यादा ध्यान देता है, जिसके कारण लोग उसको वैसे ही हेट करते हैं और प्राइस बढ़ जाएगी तो और भी कोई लेगा नहीं। तो जिस हिसाब से देखा जाए इसकी जो प्राइस है वही रहने वाली है। तो अभी आप इसको सिर्फ रिजर्व कर सकते हो पाँच सौ रुपये देके। अब जो इसमें अच्छी चीज़ है ना वो मैं आपको बता दूँ, एल सी डी डिस्प्ले मिलेगा, जो कि आपको S one X three kilo watt में भी नहीं मिलता, और आप इसको अपने फ़ोन से कंट्रोल भी कर पाओगे। उसके साथ साथ ओला यहाँ पे जो डिज़ाइन प्रोवाइड कर रहा है ना वो बाकी पूरी एस वन सीरीज़ से अलग है, फिर भी इसका नाम s1 z और s1 z plus रखा गया है।
अब s1 z और s1 z plus दोनों ही आपको मैं बोल दूँ ना कि ये कमर्शियल यूज़ में ही आएगा, क्योंकि इसमें आप मॉडिफाई कर सकते हो, इसमें अपना कैरियर लगा सकते हो, पीछे वाली सीट को हटा के आप उसमें स्टोरेज के लिए करियर कुछ भी लगा सकते हो। तो जिसकी वजह से अगर आपको दोनों यूज़ के लिए गाड़ी चाहिए थी ना, तो लोग पहले एयर लेते थे, S one X two kilo watt लेते थे, अब उसके जगह आपको ये लेना पड़ेगा। बट अगर आपका फैमिली यूज़ है तो आप एस वन एक्स की तरफ जाओ, एस वन एक्स प्लस पाँच छः हज़ार देने का कोई भी सेंस नहीं बनता, क्योंकि आप एडिशनल कैरियर लगा के करो क्या, वो लुक और बेकार कर देगा, क्योंकि रेंज दोनों में सेम मिलेगी। अब रेंज मिल कितनी रही है, तो वन पॉइंट फाइव के टू बैटरी है, आपको वन फोर्टी फाइव किलोमीटर की रेंज कंपनी तो बोल रही है, बट थ्री किलो वाट के हिसाब से आपको हंड्रेड की रेंज ईजिली मिल जाएगी। और इसका वेट बहुत लाइट रहने वाला है, जिसके कारण range as compare than S one X three kilo watt, S one X two kilo watt से तो ज़्यादा ही मिलेगा। और ओला तो S one X three kilo watt में रेंज डेढ़ सौ क्लेम कर देता है और मिलता तो लोगों को अस्सी है, तो उस हिसाब से इसकी रेंज आपको पता है कि अस्सी नब्बे ही जाने वाली है, मैक्सिमम सौ चली जाएगी। और यहाँ पे अच्छे से गाड़ी को टेस्ट किया गया, जिस वजह से आप टायर भी देख पा रहे होंगे गंदे खासे, तो मतलब वर्किंग कंडीशन में तो है, बस लॉन्च होने की देरी है। और डिलीवरी यार कंफर्म है ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल से मिलेगी, मतलब दो हज़ार पच्चीस अप्रैल में मिलनी चालू हो जाएगी। वो कब मिलती है रियलिटी में वो देखा जाएगा, बट उससे पहले रोडस्टर बाइक की डिलीवरी मिलेगी। अब Gig plus जो गाड़ी है ना, वो आप अपने बच्चे के लिए भी ले सकते हो अगर वो स्कूल ट्यूशन जाता है, क्योंकि top speed यार इसमें आपको सेवेंटी फाइव किलोमीटर के अप्रॉक्स मिलेगी, क्योंकि ठीक है, ज़्यादा भी नहीं है, एकदम कम भी नहीं है, चेतक जितना top speed है। और उस स्पीड में आपको दो मोड या सिंगल मोड भी देखने को मिल सकता है। और Gig plus आपके बजट में आ रही है, फोर्टी नाइन थाउजेंड में आपकी Gig plus ईजिली आ जाएगी। और इसका लुक उतना ज़्यादा बेकार नहीं है, इसका पीछे कैरियर भी हटा दोगे ना तो एक मस्त लगेगा कि यूरोप में आप साइकिल चला रहे हो बैटरी वाली, तो उस कंडीशन में अच्छा। और आपको स्टेट सब्सिडी मिलेगी maximum five to six thousand की। तो मैं बोलूँगा Gig plus अच्छा है, बट मैक्सिमम लोग अब क्या करेंगे, उनको अपने घर के लिए चाहिए तो वो लेंगे s1 z। उसका सबसे बड़ा मेजर रीज़न है क्योंकि Gig plus है उसकी प्राइस सिर्फ दस हज़ार ज़्यादा है और उसका लुक उतना ऑड नहीं लग रहा। और हमको अगर फैमिली यूज़ के लिए चाहिए तो हम Gig और Gig plus में शिफ्ट ना करके हम अपने बच्चे को या अपने घर में जितने भी छोटे हैं या जो भी हमारे घर में सामान इधर से उधर करना है तो हम उसको s1 z में करने वाले हैं, क्योंकि बैटरी भी सेम मिलने वाली है, रेंज भी सब में सेम मिलने वाली है, पूरी मॉडल में रेंज आपको एक जैसी ही मिलेगी, कोई भी फ़र्क नहीं आएगा। तो हम s1 z की तरफ शिफ्ट होना पसंद करेंगे। जैसा कि मैं कह रहा था कि जो Gig plus है या Gig है उसमें आपको स्टोरेज ज़्यादा देखने को मिलेगा। फ्रंट में आपके फुट रेस्ट में स्टोरेज है, डिक्की में थोड़ी बहुत स्टोरेज है, पीछे आप कैरियर लगा लो सब में स्टोरेज है। और जो इसका मीटर सेटअप हो गया, जो हैंडल बार में सेटअप हो गया, वो सब कुछ पुरानी वाली जैसे सेम मिलेगा। और बूट स्पेस आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं मिल रहा, बट कुछ कम भी नहीं मिल रहा, आप इसमें ठीक ठाक सामान रख पाओगे, बैग वैग नहीं आ पाएगा, बस इतना आपको याद रखना पड़ेगा। और यार सभी लोग वीडियो को एक लाइक कर दो, शेयर कर दो और फैला दो, आग लगा दो और बताओ आपको गाड़ी कैसी लग रही है। और सभी लोग से रिक्वेस्ट है एक एक लाइक सब करके जाना। मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching. और क्या आपने इसको बुक किया?